हमारी indian gaming industry के बारे में बात करें तो GTA, PUBG mobile, BGMI, Free Fire या फिर पैलवर्ल्ड जैसे गेम्स या फिर माइनक्राफ्ट जैसे गेम्स आजकल इंडिया में हमारे बहुत ज्यादा ट्रेंड पर रहते हैं। लेकिन क्या हमारे इंडियन गेम्स ये ट्रेंड को छू पाएंगे या फिर हमारे Indian games top level games बन पाएंगे आउट ऑफ द वर्ल्ड? तो चलो फिर इस वीडियो में वही चीज मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो चलो फिर लेट्स गेट स्टार्टेड। ये वीडियो में मैंने गेम्स को दो कैटेगरीज में बांटा है, जिसमें की है तीन ओपन वर्ल्ड गेम्स एंड तीन बैटल रॉयल गेम्स। एंड इनके बारे में आप लोगों को बताऊंगा कि ये कौन से गेम्स हैं एंड क्या ये गेम्स हमारे टॉप लेवल पे जा सकते हैं। वैसे पर्सनली देखो, मैं किसी भी गेम को बुरा नहीं बोलूंगा क्योंकि यार गेम डेवलपमेंट में बहुत ज्यादा मेहनत लगती है। बस मैं आप लोगों से भी यही गुजारिश करूंगा कि यार कॉमेंट्स में पॉजिटिविटी स्प्रेड करो, क्योंकि हमारे इंडियन गेम्स हैं एंड हमारे इंडियन का ही नाम रोशन होने वाला है। उसके बाद में सबसे पहले हम लोग बात करते हैं बैटल रॉयल गेम्स की, जिसमें सबसे पहले नंबर वन पर आता है यूजीडब्ल्यू यानी कि अंडरवर्ल्ड गैंग वॉर्स। ये गेम मेहम स्टूडियोज के द्वारा बनाया गया है एंड करंटली अभी क्लोज बीटा टेस्टिंग में चल रहा है, यानी कि आप लोग इसको ट्वेंटी फोर इंटू सेवन भी अभी एक्सेस कर सकते हो करंटली, जिसकी अनाउंसमेंट यूजीडब्ल्यू ने भी रिसेंटली करी है। गेम की बात कर ले तो मैंने पर्सनली गेम को अपने डिवाइस में खेला है एंड गेम मेरे हिसाब से देखो स्मूथ ही चलता है। बाकी हाँ, कई बारी मतलब फ्रेम ड्रॉप्स वगैरह हो जाते हैं, बट गेम अभी क्लोज बीटा फेज में है तो ऐसी चीजें होने ही वाली है यार, मतलब लैग वगैरह तो होता ही है। बाकी डेव्स ने यार फीडबैक भी लिए हैं हमसे, जैसे कि गाड़ी वगैरह में भी काफी सारे ग्लिचेस थे, ब्रिज पे जाके अपने आप ही मतलब गाड़ी या तो डीस्पॉन हो जाती थी या फिर हम लोग मर जाते थे इस गेम में, बट अभी वो चीजें सॉल्व भी कर दी गई हैं। वैसे गेम में करंटली ओनली दो कैरेक्टर्स हैं, जिसका एक का नाम है बोरिस एंड एक का नाम है त्यागी। करंटली ये जो है गैंग्स भी आप लोग बना सकते हो इसमें, एंड जो गैंग आप लोग ले लोगे वहीं पर आप लोगों को लॉबी में वही मतलब प्लेयर्स देखने को मिलेंगे। इन फ्यूचर और भी कैरेक्टर्स आने वाले हैं, ऐसे गेम के प्लान्स हैं, बाकी देखते हैं इन फ्यूचर क्या होता है। सेकंड नंबर पर आता है इंडस बैटल रॉयल, जो कि बनाया गया है सुपर गेमिंग के द्वारा। ये एक इंडो फ्यूचरिस्टिक गेम है एंड ये भी एक बैटल रॉयल गेम है। करंटली ये भी बीटा वर्जन टेस्टिंग में है एंड इसको भी आप लोग ट्वेंटी फोर इंटू सेवन खेल सकते हो, यानी कि आप लोगों का जब मन करे तब आप लोग खेल सकते हो एंड कभी भी आप लोग गेम को एक्सेस कर सकते हो। गेम की बात कर लें तो अभी गेम का फोकस बहुत ज्यादा है ऑप्टिमाइजेशन पे, यानी कि ऑप्टिमाइजेशन पे अभी बहुत ज्यादा काम चल रहा है क्योंकि लो एंड डिवाइसेस में गेम अच्छा नहीं चल रहा था, बट धीरे धीरे ये चीज ऑप्टिमाइजेशन के द्वारा सॉल्व हो रही है। जैसे मैं अपना एग्जाम्पल लूं, मेरे डिवाइस में पहले बहुत ज्यादा लैग होता था, पर्सनली अगर मैं बताऊं तो थर्टी फोर्टी एफपीएस आता था, ये मैं एक्सेप्ट करता हूं, बट धीरे धीरे ऑप्टिमाइजेशन पे काम हो रहा है, ऐसा हमारे सीईओ रॉबी सर ने भी बताया था मीटिंग में, जब मेरी उनके साथ में मीटिंग हुई थी। बाकी मैं ये भी मानता हूँ गेम में अभी काफी सारे टेक्सचर्स वगैरह नहीं है एंड टेक्सचर्स आने अभी बहुत सारे बाकी हैं एंड उन चीजों में भी अभी जो है काम चल रहा है, लेकिन करंटली ऑप्टिमाइजेशन पे काम चल रहा है। बाकी गेम में काफी सारे आप लोगों को Indian characters and Indian elements game में देखने को मिलेंगे एंड गेम में एक बहुत ही स्पेशल फीचर है जो कि मेरे को पर्सनली काफी ज्यादा अच्छा लगा, जो कि है कॉस्मियम फीचर, यानी कि कॉस्मियम स्टोन को कलेक्ट करके आप लोग गेम को जीत सकते हो। एंड इसका कॉन्सेप्ट तो मैं आप लोगों को पिछले वीडियोस में बहुत सारी वीडियोस में इवन बता ही चुका हूँ। नेक्स्ट हमारा आता है एक स्पेशल गेम जो कि है स्कारफॉल टू 2.0। अगर भाई इस गेम को मैं कहूँ तो ये सबसे मुझे बेस्ट गेम लगा है अभी इंडियन बैटल रॉयल कैटेगरी में एंड इसको मैं पर्सनली फाइव स्टार रेटिंग दूंगा क्योंकि ये गेम मेरे फोन में एकदम मक्खन चला है। आज तक इस गेम का कोई भी लैग नहीं हुआ है एंड जबकि ये गेम क्लोज बीटा फेज में है। बाकी इस गेम के बारे में बात करूं तो इसमें काफी सारे इंडियन एलिमेंट्स हैं, जैसे कि रिक्शा है, ट्रेनिंग ग्राउंड है, जैसे कि नॉर्मल बैटल रॉयल गेम्स में होते हैं। लेकिन यार ये गेम मुझे पर्सनली बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा एंड स्कारफॉल 2.0 टीम को मैं सैल्यूट करना चाहूंगा कि यार उन लोगों ने ऐसा गेम बनाया है। पर्सनली बात करूं तो गेम के मैकेनिज्म मेरे को बहुत ज्यादा अच्छे लगे एंड गेम अभी बिल्कुल फाइन लगता है, यानी कि मैं अगर डेवलपर्स को कहूं तो गेम अभी बिल्कुल लॉन्च के लिए रेडी है। I think थोड़े बहुत फेजेस वगैरह बचे हैं जिसमें कि टेस्टिंग बाकी है एंड उसके बाद में यार गेम लॉन्च करोगे तो भाई मतलब मजा ही आ जाएगा। पर्सनली मैं बताऊं तो यार गेम मेरे को सबसे बढ़िया लगा स्कारफॉल 2.0। बाकी हाँ इस गेम को भी आप लोग ट्वेंटी फोर इंटू सेवन खेल सकते हो, आप लोग इसको कभी भी एक्सेस कर सकते हो जब आप लोगों का मन करे। तो ये तो थी हमारी बैटल रॉयल गेम्स के बारे में। तो चलो आओ चलते हैं अभी ओपन वर्ल्ड गेम्स में, जिसमें कि हमारे तीन गेम्स ऑलरेडी हैं। नंबर वन पर आता है हमारा माया नगरी, जो कि एक मोबाइल ओपन वर्ल्ड गेम है। इसको आप लोग कंसोल पे तो नहीं खेल सकते हो क्योंकि ये मोबाइल डिवाइसेस के लिए बनाया गया है। गेम में बात कर लें तो काफी सारी इंटरेक्टिव चीजें हैं, जैसे कि इंडियन लैंग्वेज तो ऑब्वियसली आप लोगों को देखने को मिलेगी, इंडियन पोस्टर्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे एंड इंडियन कैरेक्टर्स एंड कुछ सुपर कार्स वगैरह भी हमें रिसेंट अपडेट्स में देखने को मिली थी। करंट में बात करें तो गेम की कोई भी न्यूज नहीं है एंड यूट्यूब पर काफी सारे लोग इसको हेट भी दे रहे हैं क्योंकि अब तक अपडेट भी नहीं है एंड डेवलपर्स का ये कहना था कि ये 2023 के लास्ट में लॉन्च हो जाना चाहिए था एंड अभी तक गेम लॉन्च नहीं हुआ है, तो इस वजह से ऑडियंस काफी ज्यादा हेट भी दे रहे हैं गेम को। बाकी गेम की मैं बात करूँ तो मैंने अपने डिवाइस में पहला खेला था क्लोज बीटा जब इसका आया था, हालांकि मेरे को मिला नहीं था, मैंने अपने किसी फ्रेंड से मांगा था यूट्यूबर से ही। उस टाइम पर मेरे गेम डिवाइस में काफी ज्यादा लैग करा था, ऑप्टिमाइज तो नहीं था। अब पहले की बात कर रहा हूं मैं, फिलहाल क्या पता ऑप्टिमाइजेशन इन लोगों ने कर दिया हो काफी अच्छे से। बाकी एक जो है मिशन इसमें होता है जिसमें कि एब्यूसिव लैंग्वेज होती है एंड I think वो जो है अगर किड्स खेलेंगे तो यार उनके लिए थोड़ा सा you know गलत सीन हो सकता है। बाकी आजकल तो यार पांच साल का बच्चा भी गाली देता है तो फिर क्या ही बोल सकते हैं। बाकी I think वो चीजें थोड़ी सी म्यूट कर देनी चाहिए या फिर उनको मतलब उस वे से नहीं दिखाना चाहिए या फिर ये गेम ओनली 18 प्लस कैटेगरीज के लिए कर देना चाहिए, वो काफी बेस्ट चीज रहेगी। नेक्स्ट हमारा गेम आता है मुंबई गलीज। इसका ट्रेलर आप लोग बैकग्राउंड में देख ही सकते हो। ट्रेलर तो यार काफी ज्यादा मस्त लग रहा है, लेकिन इसके अगर हम लोग बिल्ड की बात कर लें, जो कि फर्स्ट बिल्ड का गेम प्ले आप लोग देख पा रहे हो, ये भी काफी अच्छा लग रहा है दिखने में। इसमें टेक्सचर्स वगैरह भी काफी अच्छे से दिखाए गए हैं एंड इसमें रेनी वेदर भी काफी अच्छे से दिखाया गया है। लेकिन जब मैंने इसके सेकंड बिल्ड का गेम प्ले देखा तो ये मेरे को इतना ज्यादा प्रॉमिसिंग नहीं लगा, यानी कि इसमें काफी सारी दिक्कतें भी थी एंड you know character का मूवमेंट वगैरह, ट्रेस या फिर फेस ट्रैकिंग वगैरह भी मिसिंग था, तो वो चीज मेरे को काफी ज्यादा अजीब लगी एंड इसको आईडीजीसी में दिखाया गया था। बट इसके बाद में इनके सीईओ ने मेंशन करा था कि इस गेम को वो जो है अभी और ज्यादा इंप्रूव करेंगे एंड आगे जाकर वो जो है इनकी छोटी छोटी गेम प्ले की क्लिप्स नहीं दिखाएंगे, वो कुछ अलग ही चीज दिखाएंगे। बाकी पर्सनली यार ऐसे गेम से मुझे बहुत ज्यादा उम्मीद है क्योंकि इन गेम्स को अभी बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट चाहिए एंड मैं चाहता हूं कि ऐसे गेम्स हमारे इंडिया का नाम रोशन करें। लास्ट में आता है हमारा प्रोजेक्ट मद्रास गेम, जो कि ऑल्सो एक ओपन वर्ल्ड गेम है एंड इसको आप लोग पीसी पर खेल सकते हो एंड कंसोल्स पर भी मे बी इन फ्यूचर खेल सकते हो। गेम की आप लोग ट्रेलर देख सकते हो, काफी ज्यादा नेक्स्ट लेवल ट्रेलर लगा मेरे को तो। एंड बाकी इसमें आप लोग साउथ का जो है व्यू देख सकते हो, बैकग्राउंड में आप लोगों को बीच वगैरह देखने को मिलती है। कई बारी मैं आप लोगों को बताऊं तो गेम के फिजिक्स अभी मूवमेंट सही नहीं है, यानी कि आप लोगों का कैरेक्टर जो है कई बार अजीब से मूवमेंट करता है या फिर बॉम्ब ब्लास्ट वगैरह होता है तो you know वो थोड़ा सा रियलिस्टिक नहीं लगता है। गेम के अगर ग्राफिक्स के बारे में बात करूं तो ग्राफिक्स एकदम टॉप नॉच लगे मेरे को। हाँ, थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट हो सकता है फिजिक्स में एंड मूवमेंट्स में एंड कैरेक्टर की मतलब थोड़ा you know बोलना चालने में, जैसे कि लिपसिंग वगैरह होती है, उसमें भी थोड़े बहुत इंप्रूवमेंट्स हो सकते हैं। बट पर्सनली प्रोजेक्ट मद्रास मेरे को काफी अच्छा लगा in terms of graphics, but in terms of movement and physics वगैरह ये मेरे को अच्छा नहीं लगा। बाकी इन फ्यूचर स्टोरी मोड देखते हैं कि कैसा होगा, उसके हिसाब से भी हम लोग जो है जज कर पाएंगे। बाकी यार एट द एंड में यही कहना चाहूंगा कि ये सारे गेम्स हमारे इंडियन गेम्स ऊपर जाएं, जैसे कि राजी यार बहुत ज्यादा फेमस हुआ था एंड उसने इंडियन गेमिंग की यार मतलब एक पहचान बना के रख दी है। आई थिंक ये गेम्स भी कर पाए। बाकी इन गेम्स में से आप लोग किसको विनर बनाना चाहोगे वो आप लोगों के हाथ में है, ठीक है। मैं किसी को भी जज नहीं करूंगा कि ये विनर रहेगा वो विनर रहेगा, क्योंकि यार उसके बाद में ऑडियंस भाई मुझे हेट देगी कि आप लोग इस गेम को लेकर बाइज हो, क्योंकि यार वो सिर्फ मेरा ओपिनियन रहेगा। मैं आप लोगों को भी ओपिनियन लेना चाहता हूँ कि यार कौन सा गेम बेस्ट है एंड कौन से गेम यहाँ पर रूल करने वाला है, एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। उसमें आप लोग यार दो तीन गेम्स भी ले सकते हो या फिर और भी गेम्स ले सकते हो, या फिर एक लिस्ट बना सकते हो कि टॉप पे ये रहेगा, फिर नीचे, फिर नीचे, नीचे ये। एंड उसमें यार मतलब डेवलपर्स को भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, जो कि सारे गेम्स की ये लोग वीडियो ऑब्वियसली देख ही रहे होंगे। तब तक के लिए मैं आप लोगों से मिलता हूँ न्यू वीडियो के साथ में। तब तक के लिए thanks for watching guys, love you all, bye bye.